Welcome to Elite Academy. चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे एक्सरसाइज 2.3 के सभी क्वेश्चंस को डिटेल में समझेंगे, ठीक है। ncert maths क्लास 11th के लिए क्या एक्सरसाइज 2.3। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिएगा, इसने कहा which of the following relation और function given region and the function determine the domain and range, ठीक है। चलिए ये डोमेन और रेंज क्या होता है इसको थोड़ा सा हम पहले समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा, आपको पता है लास्ट क्लास में पढ़ाया गया था जो रिलेशन होता है is a subset of A cross B होता है। मतलब जो रिलेशन होता है वो कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट होता है, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो आर सच दैट ए से लेकर बी तक, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। चलिए जी, लेकिन जब आपने रिलेशन लिखा था तो वहां पे जैसे वन ए आया था, वन बी आया था, वन सी आया था एंड सो ऑन, इस तरीके से आया था। तो यदि एक एलिमेंट की इमेज एक से ज्यादा होगी, मैंने बोला एक एलिमेंट की इमेज एक से ज्यादा होगी तो हम उसको रिलेशन बोलेंगे, फंक्शन नहीं बोलेंगे। ये रिलेशन ही फंक्शन कहलाएगा कब? जब प्रत्येक डोमेन, डोमेन होता है ये वाला सेट, इसको बोलते हैं डोमेन, ठीक है, और इसको बोलते हैं कोडोमेन। बात समझ आई? डोमेन का मतलब है जो इधर वाला सेट होगा, मतलब जहां से पहले एलिमेंट आएंगे, और कोडोमेन का मतलब है जहां से सेकंड एलिमेंट आएंगे। बात क्लियर? तो ये फंक्शन कब होगा? जब केवल प-, एक एलिमेंट की इमेज केवल एक होगी तो ही हम इसे फंक्शन बोलेंगे, ठीक है। चलिए जी, जैसे मान लिया जाए कोई फंक्शन है एफ ए से लेकर बी तक, तो इसमें जो डोमेन होता है, डोमेन, डोमेन होता है ये वाला, लेकिन यदि हम इसको एक्सपेंड करके लिख दे, इस तरीके से लिखा हो, तो डोमेन की दूसरी डेफिनेशन होती है the set of all first element, set of all first element, ठीक है। और जो रेंज होती है, रेंज सेट होती है, ये होता है सेट ऑफ सेकंड एलिमेंट। बात क्लियर? जो सेकंड एलिमेंट होगा उसका जो सेट होगा उसको रेंज बोलेंगे, रेंज सेट बोलेंगे, और जो फर्स्ट एलिमेंट का सेट होगा उसको डोमेन बोलेंगे।
और जो इधर ये सेकंड वाला सेट होता है इसको बोलते हैं कोडोमेन। बात क्लियर? चलिए, तो सभी चीजें समझ में आई। सबसे पहली बात क्या कि जो एक एलिमेंट है उसकी केवल एक इमेज होनी चाहिए, एक से ज्यादा नहीं। और जो फर्स्ट एलिमेंट होते हैं उसको डोमेन बोलते हैं, जो सेकंड एलिमेंट होते हैं उसको रेंज बोलते हैं, और जहां से सेकंड एलिमेंट लिए जाते हैं उसको कोडोमेन बोलते हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन को देखेगा, इसने कहा कि आपको ये देखना है कि इनमें से रिलेशन कौन सा है, फंक्शन कौन सा है। मतलब जो फंक्शन होगा वो रिलेशन तो होगा, लेकिन जो रिलेशन होगा जरूरी नहीं वो फंक्शन हो। तो आपको इसमें से फंक्शन सेलेक्ट करना है। तो फंक्शन सेलेक्ट करते समय आपको देखना है जो पहला एलिमेंट लिखा होगा, आपको देखना जो ये पहला एलिमेंट लिखा है इसकी इमेज केवल एक ही है या एक से ज्यादा बार लिखा है। यदि ये एलिमेंट रिपीट होगा, यदि ये एलिमेंट रिपीट होगा तो वो फंक्शन नहीं होगा। जैसे यहाँ पे देखिएगा टू है, टू क्या कहीं और भी है? नहीं। फर्स्ट फाइव है, क्या कहीं और भी है? नहीं। एट है? नहीं। इलेवन, फोर्टीन, सेवनटीन, मतलब यहाँ पे आपने देखा जो फर्स्ट एलिमेंट है वो सब अलग-अलग है। तो जो फर्स्ट होगा वो एक फंक्शन होगा, फर्स्ट is a function. चलिए जी, जब ये फंक्शन होगा तो आपको क्या बताना है, डोमेन और रेंज। डोमेन क्या होता है? डोमेन होता है the set of first element. तो फर्स्ट एलिमेंट है two, five, eight, eleven, fourteen and seventeen. दूसरा रेंज, रेंज क्या होता है? रेंज होता है सेट ऑफ सेकंड एलिमेंट। तो आपने देखा वन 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 सभी में वन है, तो यहाँ पे आ जाएगा सिंगलटन वन। अब देखो यहाँ पे सेकंड एलिमेंट रिपीट हो सकता है, सेकंड एलिमेंट रिपीट होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फर्स्ट रिपीट नहीं होना चाहिए। सेकंड को देखिएगा, सेकंड में आपने देखा फर्स्ट जो एलिमेंट है क्या वो रिपीट हो रहा है? नहीं, ये रिपीट नहीं हो रहा। जब ये रिपीट नहीं हो रहा तो ये भी एक फंक्शन हुआ। तो जब ये फंक्शन हुआ तो यहाँ पे सेकंड एलिमेंट भी फंक्शन होगा। क्या होगा? फंक्शन। आप रीजन में क्या दोगे? Because every element of domain has single image. बात समझ आई? ये आपको रीजन में लिखना है। जो एवरी एलिमेंट ऑफ डोमेन है वो सिंगल इमेज रखता है, इसलिए वो फंक्शन है। यही रीजन आपको यहाँ पे भी लिखना है। ठीक है, बात क्लियर? चलिए अब यदि ये, अ, मतलब फंक्शन है तो इसका डोमेन भी होगा, तो इसका डोमेन क्या होगा? डोमेन होता है फर्स्ट एलिमेंट, मतलब two four six eight ten six, ओ सॉरी यहाँ पे आपने देखा जो ये सिक्स है ये यहाँ पे रिपीट हो गया, नहीं नहीं रिपीट नहीं है, twelve, twelve and fourteen, clear, twelve and fourteen, तो ये क्या हो जाएगा? डोमेन। और जो रेंज होगा, रेंज क्या होगा? Set of second element, one two three four five six seven. बात क्लियर? ये इसका रेंज सेट हुआ, ये इसका डोमेन हुआ। रीजन क्या है? क्योंकि प्रत्येक एलिमेंट की इमेज केवल एक ही एलिमेंट है। ये देखिएगा, क्या इसमें प्रत्येक एलिमेंट की इमेज एक है? नहीं जी, यहाँ पे भी वन है, यहाँ पे भी वन है, तो यहाँ पे वन रिपीट हो गया, तो it is not a function, तो it is not a function, ये फंक्शन नहीं होगा। रीजन क्या दोगे? क्योंकि वन हैज टू इमेज, यहाँ पे आप लिखोगे वन have has two image. बात समझ आई? चलिए जी, उम्मीद है ये आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे देखिएगा, इसने कहा find the range, find the domain and the range of the following real functions. ये रियल फंक्शंस है। रियल फंक्शन का मतलब क्या होता है? जो रियल नंबर से फंक्शन लिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इसका, अ, जो है इसका डोमेन और रेंज सेट पता करना है। देखो यहाँ पे एफ एक्स इक्वल है मोड एक्स, ठीक है। अब आप यहाँ पे मोड एक्स को यदि देखोगे तो यहाँ पे समझिएगा जो मोड एक्स होता है इसका एक, अ, बेसिक कंसेप्ट होता है इसको एक्सप्लेन करने का। तो जो बेसिक कंसेप्ट है इसको उसको देख लेते हैं। यहाँ पे होता है एक्स माइनस ए का मोड, ये एक्सपेंड किया जाता है एक्स माइनस ए माइनस का और एक्स माइनस ए प्लस का, कब? जब x की वैल्यू लेस देन जीरो हो, सॉरी ए होगी और x की value greater than equal a होगी। बात क्लियर? तो यहाँ पे जो भी मोड का फंक्शन होगा, कहने का मतलब यह है कि वो दो फंक्शन में टूटेगा, एक प्लस में और एक माइनस में। देखो यहाँ पे बाहर माइनस है, जब बाहर माइनस है, जब यहाँ पे बाहर माइनस है तो जो माइनस वाली वैल्यू है वो प्लस हो जाएगी और जो प्लस वाली वैल्यू है वो माइनस हो जाएगी। मतलब जो ये एफ एक्स है ये एक्सप्लेन होगा एक्स माइनस एक्स कब एक्स की वैल्यू जीरो से छोटी होगी, एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी। देखो ये माइनस इस माइनस के कारण आया, नहीं तो जहां पर ग्रेटर होता है वो हमेशा क्या होता है, वो प्लस का होता है। जहां पर ग्रेटर होगा वो क्या होगा, वो प्लस का होगा, और जहां पर लेस होगा वो क्या होगा, वो माइनस का होगा। यहां तक क्लियर?
चलिए जी, जब यहाँ तक आपको समझ आया तो, लेकिन ये माइनस यहाँ पे क्यों आया? क्योंकि इस माइनस के कारण आया। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन हो तो बताइएगा। यदि आपको यहाँ पे कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। क्लियर? चलिए अब आपको क्या निकालना है, इसका डोमेन निकालना है। तो जब आप इसका डोमेन निकालोगे तो देखो इसको पहले आप यहाँ पे इस तरीके से एक्सप्लेन करके लिखोगे। अब जब आप इसका डोमेन निकालोगे तो डोमेन आप यहाँ पे कुछ भी नंबर रखिएगा, यहाँ पे प्लस या माइनस आएगा, या तो प्लस का आएगा या फिर माइनस का आएगा। जैसे आपने रखा एफ माइनस टू पॉइंट सिक्स, तो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस है, मतलब जीरो से लेस है, तो ये प्लस का 2.6 आ जाएगा। यदि आप यहाँ पे एफ टू पॉइंट सिक्स रखोगे तो ये माइनस का 2.6 आ जाएगा। मतलब यहाँ पे आप कुछ भी ले लीजिए, यहाँ पे सब, अ, आएगा वही नंबर, केवल साइन अपोजिट हो जाएगा। ठीक है, बात क्लियर। चलिए जी, अब देखो इसने कहा रियल वैल्यूड फंक्शन, तो आपको वैल्यू कहाँ से लेनी है, आर से। तो वैल्यू भी कहाँ पर आएगी, आर में ही आएगी। तो जो इसका डोमेन होगा, जो इसका डोमेन होगा वो क्या होगा सर, आर होगा, क्योंकि हमें वैल्यू कहाँ से लेनी है, आर से ही लेनी है। बात क्लियर। चलिए जी, तो लेकिन इसका जो रेंज सेट होगा, रेंज सेट क्या होगा, जो इसका रेंज सेट होगा, देखो यहाँ पे य-, ज-, इधर जब आप इसकी वैल्यू निकालते हो तो इसकी आप देखोगे कि हमेशा क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी। इसकी वैल्यू हमेशा क्या आएगी, पॉजिटिव ही आएगी। लेकिन यदि, हाँ देखो यहाँ पे एक, अ, माइनस का आएगा, ठीक है, यदि यहाँ पे आप माइनस एक्स लोगे तो ये पॉजिटिव आएगी, लेकिन यदि प्लस का एक्स लोगे तब भी ये नेगेटिव आएगी। अंदर वाली वैल्यू पॉजिटिव आएगी, बाहर माइनस साइन लगा हुआ है तो ये माइनस का हो जाएगा। तो मतलब इसकी जो टोटल वैल्यू आएगी वो नेगेटिव में आएगी। नेगेटिव में आएगी तो प्लस में नहीं जाएगा, प्लस में नहीं जाएगा तो जो इसकी, अ, रेंज है, जो इसकी रेंज सेट है वो होगा इन्फिनिटी, माइनस का इन्फिनिटी से लेकर जीरो तक का। तो जिस जो इसका रेंज सेट आएगा वो माइनस इन्फिनिटी से, माइनस इन्फिनिटी से लेकर कहां तक आएगा, जीरो तक। बात क्लियर। चलिए जी, उम्मीद है ये आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब इसका देख लेते हैं सेकंड पार्ट, इसको थोड़ा सा हम इरेज कर देते हैं एक बार। चलिए जी, इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट बोला गया है जो एक्स एफ एक्स है वो डिफाइन किया गया है देखिएगा ये डिफाइन किया गया है f x equal root nine minus x square. तो मतलब जो इसका स्क्वायर आएगा, आप यहाँ पे एक्स की जो भी वैल्यू होगी आप यहाँ पे पुट करोगे और उसका रिजल्ट यहाँ से निकल के आएगा। जब यहाँ से निकल के आएगा तो देखिएगा सबसे देखो आर की वैल्यू कुछ भी रख लीजिए, सॉरी एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू रखनी है आर से, आर से मतलब इसका डोमेन जो आ जाएगा वो आ जाएगा आर। बात क्लियर? रियल, रियल फंक्शन है तो आर से रखनी है, डोमेन आ गया आर। अब बात करते हैं रेंज सेट की। अब आर से आप कोई भी वैल्यू रखोगे तो यहाँ पे प्लस रखिए, माइनस रखिए, कुछ भी रखिए, यहाँ पे जो वैल्यू आ जाएगी वो प्लस की आ जाएगी। लेकिन जीरो भी तो आर में है, जब आप जीरो रखोगे तो यहाँ पे आ जाएगा f zero equal root nine minus zero, मतलब रूट नाइन मतलब थ्री। जो एफ एक्स की ग्रेटेस्ट वैल्यू होगी वो थ्री होगी, बाकी सब वैल्यू इससे छोटी आएगी, बाकी सब वैल्यू क्या आएगी इससे छोटी आएगी। तो यहाँ पे जो इसका रेंज सेट होगा, रेंज सेट होगा वो इन्फिनिटी माइनस का इन्फिनिटी से लेके थ्री होगा। तो यहाँ पे आप इंटरवल लगा सकते हो, ओपन इंटरवल, ठीक है। यहाँ पे ओपन इंटरवल लगेगा माइनस इन्फिनिटी से लेकर थ्री तक, यहाँ पे क्लोज आएगा, सॉरी, क्योंकि इसकी वैल्यू थ्री भी होगी, ठीक है। क्लोज और ओपन इंटरवल का मतलब समझते हो, जैसे मैंने लिखा ए और बी, इसको बोला जाता है क्लोज इंटरवल। मैंने ये लिखा ए और बी, इसको बोला जाता है ओपन इंटरवल। इसी को हम ए और बी ऐसे भी लिख देते हैं। ओपन इंटरवल का मतलब होता है जो बाउंड्री पॉइंट है वे नहीं लिए जाएँगे। क्लोज इंटरवल का मतलब होता है जो बाउंड्री पॉइंट होते हैं वो भी लिए जाएँगे। तो इसलिए यहाँ पे मैंने क्लोज लगाया। याद रखिएगा हमेशा जो इन्फिनिटी की साइड होता है वहां पे ओपन इंटरवल ही लगता है। यदि आपको क्लोज इंटरवल लगा के दे रखा है तो वो गलत है, ठीक है। जब भी आप इन्फिनिटी, इन्फिनिटी लिखोगे तो उसके साइड ओपन इंटरवल रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा एफ एक्स इजिकल टू दिया गया है, डिफाइन करके एफ एक्स इक्वल दिया गया है टू एक्स माइनस फाइव। आपको वैल्यू फाइंड करनी है नीचे जो दिया गया है। देखो इसमें कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। जो भी यहाँ पे वैल्यू दी गई हो वो आप एक्स के स्थान पे पुट कर दोगे। तो फर्स्ट में क्या करेंगे, पुट एक्स इक्वल जीरो। आप यहाँ जीरो रख दीजिएगा तो क्या आ जाएगा, two into zero minus five, मतलब zero minus five equal minus five. Clear. ऐसे ही आप सेकंड में सेवन पुट करोगे, पुट एक्स इक्वल सेवन, तो क्या आ जाएगा, two into f x equal आ जाएगा two into seven minus five, मतलब फोर्टीन माइनस फाइव इक्वल कितना आ जाएगा, नाइन। बात क्लियर। चलिए यदि आप थर्ड में देखते हो तो यहाँ पे आपको करना है put x equal minus three.
तो जब आप यहाँ पे माइनस थ्री रखोगे तो एफ माइनस थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, two into minus three minus five. आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का सिक्स माइनस फाइव आंसर आएगा माइनस इलेवन। बात क्लियर? चलिए जी, ये इस क्वेश्चन में, ऐसे क्वेश्चन में कुछ नहीं करना, केवल सीधा आपको वैल्यू पुट करनी है जहां पर भी एक्स लिखा होगा। चलिए जी नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे देखिएगा, इसने कहा the function T which map temperature in degree Celsius into temperature in the Fahrenheit in define by T C equal इतना। मतलब यदि यहाँ पे सेल्सियस में है तो यहाँ पे कंप्लीट रखने पर वो फ़ारेनहाइट में हो जाएगा, ठीक है। चलिए जी, आपको दिया गया T C equal nine C upon five plus thirty two. यहाँ पे देखिएगा आपको टी जीरो निकालना है, T twenty eight, T minus ten. बिल्कुल सेम क्वेश्चन आपको जैसे पीछे किया है। तो यहाँ पे हम एक क्वेश्चन कर देते हैं फर्स्ट। यहाँ पे दिया टी जीरो, तो जहां पर भी सी होगा आपको वहां क्या रखना है, जीरो रखना है। जब यहाँ पे आप जीरो रखोगे तो ये कंप्लीट जीरो, तो ये आ जाएगा zero plus thirty two equal thirty two. बात क्लियर? बिल्कुल कुछ नहीं करना आपको, जो भी सी दिया गया है आपको वहां पे सी के स्थान पर पुट करना है। सेकंड में भी ट्वेंटी एट करना है, थर्ड में माइनस टेन करना है, ये आप कर लोगे, ठीक है। ये आप कर, ट्राई कीजिएगा, यदि नहीं होगे तो आप कमेंट कर दीजिएगा, हम नेक्स्ट वीडियो में इसका सॉल्यूशन भी करा देंगे। यहाँ पे देखिएगा the value of C when T C equal इतना, मतलब आपको वैल्यू निकालनी है सी की, जब टी सी की वैल्यू कितनी आ जाए, टू वन टू आ जाए। तो आपको यहाँ पे टी सी की वैल्यू है क्या, ये वाली वैल्यू यहाँ पे पुट कर दीजिएगा, तो nine C upon five plus thirty two equal two one two. तो देखो यहाँ पे ये प्लस है तो इधर जाएगा माइनस का, minus nine C upon thirty five equal आ जाएगा two one two minus thirty two, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा अब ये nine C upon five, nine C upon five equal कितना आएगा, इसमें से आप थर्टी टू कैंसिल करोगे तो कितना आ जाएगा वन एट जीरो। क्लियर? चलिए अब आपको ये फाइव इधर मल्टी डिवाइड में है उधर मल्टीप्लाई में जाएगा, नाइन इधर मल्टीप्लाई में है उधर डिवाइड में जाएगा, तो ये हो जाएगा one eight zero multiply five divide में नाइन। पहले आप नाइन से इसको डिवाइड कर लीजिए, फिर फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो कितना आ जाएगा हंड्रेड। ठीक है भाई, फाइव इंटू टू हंड्रेड, आपका आंसर कितना होगा हंड्रेड। तो इसमें यहाँ पे सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी हंड्रेड। बात क्लियर? चलिए जी, उम्मीद है आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा। यदि फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो एक बार वीडियो को रिवाइंड करके देख लीजिएगा, तो आपको ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, find the range of each of the following function. आपको इनकी रेंज निकालनी है, जहां पर जो आर की वैल्यू है वो आपको, अ, मतलब जो एक्स की वैल्यू है वो आर से लेनी है। बात क्लियर? चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखो, आपको इसमें डोमेन नहीं निकालना, इसमें आपको डोमेन नहीं, केवल रेंज सेट पूछा गया है। डोमेन क्यों नहीं निकालना? देखो फर्स्ट क्वेश्चन में आपको जो आर की वैल्यू दी गई है वो कहां से लेनी है आपको? आर से लेनी है। जब आप आर से लोगे, जब आप यहाँ पे आर से लोगे तो डोमेन क्या हो जाएगा? आर हो जाएगा। डोमेन क्या हो जाएगा? आर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे भी डोमेन आर रहेगा, यहाँ पे भी डोमेन आर रहेगा। बात क्लियर? लेकिन यहाँ पे कंडीशन दे दी इसने, एक्स की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन इक्वल जीरो रखनी है। ठीक है, एक्स की जो वैल्यू है ग्रेटर देन इक्वल जीरो रखेंगे तो यहाँ पे डोमेन जो होगा वो, अ, कंप्लीट आर नहीं होगा, आर पॉजिटिव होगा। मतलब जो रियल वाली वैल्यू होगी केवल वो वो होगी, सॉरी प्लस वाली वैल्यू होगी। ठीक है, बात समझ आई? देखो इस कंडीशन के कारण इसका डोमेन चेंज हो गया, मतलब आर पॉजिटिव होगा। अब देखिएगा जब आप यहाँ पे एक्स की वैल्यू पॉजिटिव लोगे, जैसे मान लिया जाए आपने वन लिया, ठीक है, एफ एक्स इक्वल क्या है, टू माइनस थ्री एक्स। आपने एक्स इक्वल वन रखा तो टू माइनस थ्री इक्वल कितना आ जाएगा, सॉरी सबसे पहले हम जीरो रखेंगे तो यहाँ पे जीरो आएगा मतलब टू आएगा। फिर इसके बाद वन आपने पुट करके देखा तो two minus three into one मतलब माइनस वन आएगा। अब आप यहाँ पे कुछ भी वैल्यू रख लीजिएगा, यदि जीरो से अलग, यहाँ पर आप जीरो से अलग कुछ भी वैल्यू रख लीजिएगा, इसकी जो वैल्यू आएगी वो लेस देन टू आएगी। बात क्लियर? जब इसकी वैल्यू लेस देन टू आएगी तो इसका जो रेंज सेट होगा वो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे इसका रेंज हो जाएगी, रेंज इक्वल हो जाएगी माइनस इन्फिनिटी से लेकर कहां तक, टू तक। बात क्लियर? तो आपका रेंज आ जाएगा इंटरवल माइनस इन्फिनिटी से लेके टू। समझ आया? चलिए जी सेकंड देखिएगा, सेकंड में इसने कहा एफ एक्स इक्वल है x square plus two for all x belongs to R. यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं दी तो डोमेन जो होगा वो आर ही होगा, डोमेन जो होगा वो आर होगा, लेकिन जो कोडोमेन होगा, सॉरी रेंज सेट होगी, देखिएगा आप यहाँ पे जीरो रखोगे, यहाँ पे आप जीरो रखिएगा तो इसकी वैल्यू आएगी टू। अब जीरो से अलग यहाँ पे आप कुछ भी रखिए, नेगेटिव पॉजिटिव जो भी आपका मन करे कुछ भी रखिएगा, लेकिन जो कंप्लीट वैल्यू होगी वो क्या होगी, पॉजिटिव होगी। भाई आप x की वैल्यू कुछ भी रखे, एक्स स्क्वायर हमेशा क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। और जब ये पॉजिटिव रहेगा तो ये टू में प्लस होगा, और टू में प्लस होगा तो जो भी यहाँ पे वैल्यू आएगी वो ग्रेटर देन टू आएगी। ठीक है, जो भी यहाँ पे वैल्यू आएगी वो ग्रेटर देन टू आएगी। तो इसका मतलब जो इसका <coughs> रेंज होगी वो टू से लेकर इन्फिनिटी होगी। बात क्लियर? यहाँ पे ओपन इंटरवल समझ आया? तो टू से लेकर इन्फिनिटी क्यों होगी? क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव फंक्शन है और x की वैल्यू कुछ भी पॉजिटिव रखोगे वो टू से ग्रेटर ही आएगा। चलिए जी, एकदम क्लियर। यहाँ पे देखिएगा f x equal x, x is the real number. तो जब आप यहाँ पे एफ एक्स इक्वल एक्स रखोगे, भाई आपको दिया गया है f x equal x for all x belongs to R, तो इसका पहले तो आप डोमेन बताइए, इसका डोमेन क्या होता है? आर होता है, ठीक है। आर में से लेना है तो आर ही डोमेन होगा। देखो डोमेन क्वेश्चन में पूछा नहीं गया लेकिन मैंने बता दिया। अब देखो यहाँ पे जो यहाँ पे वैल्यू रखोगे वही यहाँ आएगा, तो हम यहाँ पे आर की वैल्यू रखेंगे, मतलब आर में से कुछ भी रखेंगे तो वो ही यहाँ पे आएगा। तो इसका जो इधर वाला सेट आएगा वो भी तो आर ही आएगा, तो इसका मतलब जो इसका रेंज होगा वो भी क्या आएगी? आर होगा। रेंज जो होगी वो आर होगा, मतलब सेट ऑफ रियल नंबर होगा। बात क्लियर? चलिए जी, चलिए इस एक्सरसाइज में इतना ही, इतने मतलब उम्मीद है आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा जितने क्वेश्चन भी हमने यहाँ पर डिस्कस किए। चलिए, यदि आपको वीडियो अच्छा लगे, पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। चलिए जी, थैंक यू फॉर वॉचिंग, देखते रहिए Elite Academy, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।